अस्सलाम I hope you all would be fine. Okay, आज का लेक्चर अबाउट BIOCHEMISTRY है। सबसे पहले तो BIOCHEMISTRY की बुक्स कौन कौन सी हैं, ठीक है। BIOCHEMISTRY के लिए आपके पास सत्या है, लेकिन सबसे पहले आपके पास है लिपनकॉट, मोस्ट इम्पॉर्टेंट बुक। फिर सत्या भी बहुत अच्छी है, ठीक है। देन फिर आ जाती है हार्पर है, उसकी वर्डिंग मुश्किल है, ठीक है, तो वो आप उसे साइड हेल्पिंग बुक रख सकते हैं कि उसमें टेबल्स अच्छे बने हुए हैं, कुछ पॉइंट्स वहाँ से अच्छे करने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद आपके पास आ जाती है मुश्ताक है, हाशमी है। अगर हम इसकी शॉर्ट बुक की बात करें ना, तो शॉर्ट बुक में आपके पास आ जाती है इसकी फाइक, ठीक है। फाइक भी अच्छी बुक है, मतलब बहुत सारे बच्चे सिर्फ फाइक पे ही रिलाई करते हैं, बट अगर आपने बहुत अच्छे मार्क्स लेने हैं तो you should focus on the main books. कोई एक आप मेन बुक उठा लें, लिपन और सत्या का कम्बो करके करें तो बहुत अच्छा पेपर तैयार होता है, ठीक है। आपको फाइक पे जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। हाँ, आप इससे पढ़ के इससे आप एक मतलब रीड दे लो, मोर देन इनफ है, आपका बहुत अच्छा होगा। ओके, अब मार्क्स DISTRIBUTION की बात करें तो सबसे पहले आपके पास आता है एसिड बेस बैलेंस, उसमें से आपके थ्री मार्क्स के एम सी क्यूज़ और वन एस सी क्यू आता है और सिक्स मार्क टोटल पेपर में आते हैं, ठीक है। प्रोटीन्स की बात करें तो इसमें से आपके दो एम सी क्यूज़ और एक एस सी क्यूज़ आता है, फाइव मार्क्स। अच्छा, इसमें से कौन कौन से टॉपिक्स आपने किस बुक से करने हैं, क्या करना है, वो भी मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। Enzymes, four M C Qs, one S C Q and it's constitute about seven marks in your paper. सबसे ज़्यादा आपका एंजाइम्स में से पेपर आता है। देन विटामिन्स में से तीन एम सी क्यूज, एक एस सी क्यू और सिक्स मार्क का पेपर है, ठीक है। दैट मीन्स कि आपको एंजाइम्स और विटामिन्स अगर आप अच्छे से कर लें तो आपका थर्टीन मार्क का पेपर हो जाता है, ठीक है। देन कार्ब्स, अच्छा कार्ब्स जब आपने करने ना तो उसके साथ आपने उसका इंट्रो भी देख लेना। आप बेशक फाइव से कर लो, सत्या से कर लो, लिपन में भी चैप्टर है वहाँ से भी कवर हो जाता है, मतलब कोई इतना इशू नहीं है, ठीक है। इसमें से आपके दो एम सी क्यूज आने, एक एस सी क्यू आना है, टोटल फाइव मार्क का पेपर आना है। तो एंजाइम्स, विटामिन्स और कार्ब्स तीनों को मिला लो, आपको अट्ठारह नंबर का पेपर आपका यहाँ से कवर हो जाता है। Then metabolism of proteins, lipids और बायोकेमिकल टेक्निक्स, एक एम सी क्यूज, एक एस सी क्यू, लेकिन आपने इसे छोड़ना नहीं, आपने इसे बहुत अच्छे से करना है क्योंकि यहाँ से आपका बारह नंबर का पेपर बन रहा है, <clears throat> ठीक है। देन अच्छा, ये प्रोटीन्स अलग हैं, इसमें आपका इंट्रो आ जाता है, प्लाज्मा प्रोटीन्स हैं और आपके ग्लोबुलर फिब्रस वो सारी कुछ आ जाती है, बट जो मेटाबॉलिज्म ऑफ प्रोटीन है वो सेपरेट है। देन आपके एंडोक्राइन, बिलीरुबिन, जेनेटिक्स, एक एम सी क्यू और ए, इसमें से कोई एस सी क्यू नहीं आना, ठीक है। तो आपके ट्वेंटी वन मार्क के एम सी क्यूज आते हैं, ठीक है, ट्वेंटी वन एम सी क्यूज होंगे आपके, एट एस सी क्यूज आते हैं, हर मार्क तीन, हर एस सी क्यू थ्री मार्क्स का होता है, तो एट क्रॉस थ्री आपके ट्वेंटी वन यहाँ से हो रहा है, ठीक है। ट्वेंटी वन ही होने, सॉरी ट्वेंटी फोर हुए ना, हम्म तो ये आपके कितने हो गए? फोर्टी फाइव और फाइव मार्क्स की आपकी इंटरनल होती है, ठीक है, जो आपकी यूनिवर्सिटी की तरफ से जाएगी। तो टोटल आपके फिफ्टी मार्क का पेपर होता है, ठीक है। अच्छा, अब ये ना थोड़ा बॉर्डर लाइन पे होता है। बॉर्डर लाइन पे कैसे होता है कि ना मार्क्स कम होते हैं आपको ट्वेंटी फाइव के आई थिंक इस पर पास करना होता है। तो बच्चे क्या करते हैं, कुछ टॉपिक्स छोड़ते जाते हैं, तो इसका मार्क्स कम, आपने छोड़ना इसमें कुछ नहीं, क्योंकि इसके ऑलरेडी ही मार्क्स कम है, तो उसको पास करने के लिए आपको सारे टॉपिक्स को अच्छे तरीके से करना होगा, ठीक है। अब कौन सी बुक्स हैं और इसमें क्या क्या करना है, कौन सी चीज़ कहाँ से करनी है, वो मैं आपको सेपरेट वीडियो में बताऊँगी, ओके। इसके अलावा अगर आपको कोई क्वेश्चन है, you can ask in the comment section. Thank you very much.